राधी राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों मताओं वाबधों संसकार की बाती चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज मैं आपके लिलाएं हूँ माग मास महातम की कथा का दस्वा अध्याए बंधों हर मुश्य को माग मास में शनान आवश्य करना चाहिए बंधों माग मास में शनान करने का फल क्या है बंधों माग मास शनान करने वाले स्वयम तो स्वर्ग में जाते ही हैं किन्तु उनके माता पिता दोनों के कुलों को भी स्वरत की प्राप्ति होती है बंदु माग मास में हरी का पूजन करने वाले पाप समुदाय से चूट कर भगवान के श्रीर वाले हो जाते हैं यदि कोई आलस से भी माग मास मिश्नान करता है उसके सभी पाप नश्ट हो जाते हैं जैसे गंधर्व कन्याएं राजा के श्राप से भयंकर कल को भोगती हुई लोमश रिशी के वजन से माग मिश्नान करने से पापों से चूट गई बंधों माग मास श्नान करने से शाप का फल भी नश्ट हो जाता है सात जन्मों के पाप तथा इस जन्म के पाप माग में तीरस च्ठान पर शनान करने से नश्ठ हो जाते हैं बंधों माग माशनान करने से अवश्य ही मोक्ष की प्राप्ति होती है रास्वे और अश्व मेग यक्य से भी अधिक फल माग माशनान से होता है बंधों फिर संपूरन पापों का सहेज में ही नाश करने वाला माग शनान क्यों ना किया जाए सोब बंधों सभी मनुष्यों को माग मास में शनान अवश्य करना चाहिए हर मनुष्य को सुर्योदे से पहले उठकर माग मास में शनान करना चाहिए बोलो विश्णु भगवान की जय हो शिफशंकर भोले नात की जय हो बंधों अब सभी मेरे साथ मिलकर बोलिए भगवान विश्णू की जय हो शिफशंकर भोले नात की जय हो ओम शीग ने शाय नम्हा यमदूत कहने लगे हे वैश्य एक बार भी गंगाजी में श्रान करने से नुष्य सब पापों से छूट कर अत्यांत शुध हो जाता है जो गंगाजी को दूसरे तीधों के समान समयता है वह अवश्य नरत में जाता है भगवान के चर्णों से उत्पन हुई गंगाजी के पवित्र जल को श्री शिव जी अपने मस्तक में धारन करते हैं वह ब्रह्मा जो संदेह रहित परकृती से अलग और निर्कुर है ब्रह्मान में उसकी समानता किस से हो सकती है गंगाजी का नाम हजारों योजन दूर से ही लेने वाला नरत में नहीं जाता इसलिए मनुष्य को अवश्य मेव गंगाजी मिशनान करना चाहिए हे वेश्य जो ब्रहामन दान लेने का अधिकारी होकर भी दान नहीं लेता वह आकाश के नक्षत्र में चंद्रमा के समान है जो कीचर से गो को निकालता है जो रोगी की रक्षा करता है जो गो शाला में मरते हैं वे आकाश में ताला गन होते हैं प्राणायाम करने वाले मनुश्य सदैव उत्तम गति को प्राप्त होते हैं प्रातेह समेशनान के पश्चार जो सोलह प्राणायाम करते हैं वह घोर पापों से बच जाते हैं जो प्राई इस्त्री को माता समान मानते हैं वह यम की यातना को नहीं भोगते जो मन से भी कभी पर इस्त्री का चिंतन नहीं करता वेह दोनों लोगों को अपने अधीन करता है जो पराय धन को मिट्टी के समान समयता है वेह स्वर्ग में जाता है जिसने क्रोध को जीत लिया मानो उसने स्वरक को जीत लिया जो माता पिता की सेवा देवता तुलने करता है वह यमद्वार नहीं देखता जो गुरु की सेवा करते हैं वह ब्रह्मलोक को प्राप्त होते हैं शील की रख्षा करने वाली इस्त्री धन्य है शील भंग करने वाली यमलोक जाती है जो वेदों और शास्त्रों को पढ़ते है या पुरान और सहिता पढ़ते और सुनते हैं, जो सम्रिदी का व्याख्यान और धरम शास्त समयते हैं, या जो विदान्त में लीन रहते हैं, वह पाप से रहित होकर ब्रह्म लोग को प्राप्त होते हैं, जो अज्यानियों को वेद शास्तर का ज्यान देते हैं, वेद देवत से भी पूजित होते हैं यम्दूत ने कहा है वैश्य श्रेष्ट यम्राज ने हमको वही आज्या दे रखी है कि तुम किसी वैश्ण को मेरे पास मत लाओ हे वैश्य पापी लोगों को इस संसार रूपी नरत को पार करने के लिए भगवान की भक्ती के सिवाए दूसरा कोई उपाय नहीं भगवान की भक्ती ना करने वाले मनुश्य को चंडाल के समान समयना चाहिए भगवान के भगत अपने माता-पिता दोनों के कुलों को तार देते हैं और उनको नरत में नहीं रहने देते और जो मनुष्ये व्यैश्नव का भोजन करते हैं वे भी भगवान की क्रिपा से शेश्ट गदी को प्राप्त होते हैं बुद्धी मान को सुदैव वैश्णव का अन खाना चाहिए इस से बुद्धी पवित्र होकर मनुष्य पाप नहीं करता गोविन दाइनमा इस मंत्र का जाब करता हुआ जो मनुश्य मृत्यू को प्राप्त होता है वह परमधाम को प्राप्त होता है इसमें कोई संदे नहीं जो मनुश्य भगवान विश्णु के मंत्र का चाप करता है उसके ब्रह्म इत्यादी बड़े बड़े पाप नश्ट हो जाते हैं भजमन नारायन नारायन हरी हरी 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 भजमन नारायन हरी हरी भजमन नारायन नारायन हरी हरी भजमन नारायन हरी हरी भजमन नारायन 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 नारायन हरी हरी राधे राधे जिश्य क्रिश्ना बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद